हाँ जी बच्चों, गुड इवनिंग। कैसे हो आप लोग? एग्ज़ाम कैंसिल हो चुके हैं और अब आपको नवंबर में पेपर देना है। सर अच्छा हुआ या बुरा हुआ ये तो मैं नहीं जानता, वो तो डिपेंड करता है आपका क्या, कितनी तैयारी थी। पर जो भी हो, अब हम लोगों को नवंबर में पेपर देना है। जो प्रॉब्लम आ रही है, अब क्या प्रॉब्लम आ रही है समझना। अधिकतर ज़्यादातर बच्चों का क्या फ़ोन आ रहा है मेरे पास। एक्चुअली होता क्या है यार, जैसे हम लोग क्लास खरीदते हैं, आप लोग भी, आप लोगों ने भी क्लास खरीदा होगा बाकी टीचर्स से। एक टारगेट होता है कि यार हमारा मई में एग्ज़ाम होगा, वैलिडिटी भी मिलती है, उसी हिसाब से वैलिडिटी भी मिलती है। अब बच्चों का एग्ज़ाम हो गया पोस्टपोन, कैंसिल हो गया, और जितने भी टीचर्स है उन्होंने एक पर्टिकुलर एक लिमिटेड पीरियड तक वैलिडिटी दिया हुआ था। अब इसके बाद बच्चे करें तो क्या करें? अब क्लास में रिवीजन वगैरह के लिए तो क्लास लगती ही लगती है, अगर वैलिडिटी ख़त्म होती है तो दिक्कत में पड़ जाओगे आप, और एक्चुअल में दिक्कत में पड़ गए बच्चे। मेरे पास फ़ोन आया तो मैं क्या कर सकता हूँ आपके लिए? तो बेटे ऐसा है कि जिन लोगों ने, ये क्यों डाल रहा हूँ वीडियो, क्योंकि मैं एक एक को फ़ोन करने से बताने से रहा, तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, जिन लोगों ने मेरी क्लासेस परचेज किया है, वैसे तो मेरी क्लासेस के व्यूज़ फोर टाइम्स है और वैलिडिटी वन ईयर की है, पर अब चूंकि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया तो वैलिडिटी ऑटोमेटिक बढ़ा दी जाएगी। और जिन लोगों को तो भी प्रॉब्लम है तो वो मुझे फ़ोन कर सकते हो, मेरे मैनेजमेंट को फ़ोन कर सकते हो, जो भी मेरा मैनेजमेंट देखता है। आप लोगों की क्लास जिन्होंने भी परचेस किया, एक साल की वैलिडिटी ऑलरेडी दी गई थी, अब वैलिडिटी और एक साल बढ़ा दीजिए, और एक साल, छः महीने नहीं, और एक साल में वैलिडिटी आपको बढ़ा देता हूँ। आराम से तैयारी कर लीजिए, टेंशन खत्म कीजिए, और व्यूज़ भी उसी हिसाब से आपके इंक्रीज हो जाएंगे, फोर टाइम्स फिर से मिल जाएंगे। अच्छे से तैयारी कीजिए। और सर चार्जेस, कोई चार्जेस नहीं, ये सब बेकार की बात है। चार्ज आपने एक बार क्लास परचेस किया, that's it. तो मैं वैलिडिटी सभी सभी क्लासेस की वैलिडिटी बढ़ा दूंगा। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए कि सर हमारा एक्सपायर हो रहा है जुलाई में या एक्सपायर हो रहा है अगस्त में, टेंशन नहीं, ठीक है। अच्छे से तैयारी कीजिए, जहां भी प्रॉब्लम आती है क्लासेस से रिलेटेड वो मुझे फ़ोन कर लीजिएगा, मैं देख लूँगा। बस तैयारी अच्छे से कीजिए, ओके। बस यही समझाना था, यही बताना था आपको। That's it, all the best, thank you.